चेहरे को सुंदर बनाने के लिए हम न जाने क्या-क्या प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें ध्यान देने की ज़रूरत है तो अपने घरेलू उत्पादों पर, हमारे प्राकृतिक उत्पादों पर, जो हमारी पुरातन सभ्यता, पुरातन परंपरा से जुड़े हैं। ऐसी ही एक वस्तु है जिसका हम घर में इस्तेमाल करते हैं, वो है दही। इस दही को आपके चेहरे के लिए बहुत फ़ायदेमंद बताया गया है। जिस तरह से दही हमारे शरीर में अंदर जाकर अंदर से हमारे शरीर को फ़ायदा पहुंचाता है, ठीक वैसे ही ये हमारी त्वचा के साथ मिलकर हमारी त्वचा पर भी अपना असर ज़रूर दिखाता है। दही को एक ख़ास स्वाद के लिए सदियों से आहार में शामिल किया जाता रहा है। यही वजह है कि दही को लोगों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बना दिया गया। इसे खाने के साथ साथ त्वचा पर लगाने के भी इसके अनेकों फ़ायदे होते हैं और शायद यही वजह है कि इसको खाने के साथ साथ इसको लगाना भी काफ़ी प्रचलन में है। आज के वीडियो में हम ऐसे पांच फेस पैक के बारे में जानेंगे जो दही के साथ मिलाकर बनाए जाते हैं और जिनका हमारे चेहरे पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। इससे हमारी त्वचा में निखार आता है, चेहरा सुंदर बनता है और रंग भी निखरता है। दही में कई ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो त्वचा को पोषण देने का काम करते हैं। दही में पाया जाने वाला विटामिन ए त्वचा की रंगत को हल्का करने के साथ साथ मुहासों से बचाव करता है, जबकि सेलेनियम डीएनए को रिपेयर करके एजिंग और फोटो एजिंग दोनों से बचा सकता है। दही फेस पैक के फायदों में से सबसे एक है चेहरा को मॉइस्चराइज रखना या चेहरा की नमी को बनाए रखना। एक रिसर्च से पता चला है कि दही के फेस पैक में नमी को बनाए रखने वाले गुण पाए जाते हैं। इसके अलावा यह त्वचा को कोमल और चमकदार बनाए रखने में भी काफ़ी कारगर साबित हो सकता है। ऐसे में ये कहा जा सकता है कि दही और उसमें मौजूद लैक्टिक एसिड त्वचा को मॉइस्चराइज करने में काफ़ी हद तक सहायक सिद्ध हो सकता है। दही का फेस पैक त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने का काम भी करता है। इससे जुड़े वैज्ञानिक अध्ययन में एक बात का जिक्र सामने आया है कि दही को खाने के साथ ही स्किन पर लगाना त्वचा के लिए काफ़ी लाभदायक है, लेकिन ये कितना असरकारक होता है, भविष्य में इस पर शोध किए जाने की आवश्यकता है। जब ये दही हमारी त्वचा के लिए इतना ज़्यादा फायदेमंद है तो इससे जुड़ी हुई फेस पैक से संबंधित बातें भी जान लेते हैं। दही के साथ कैसे हम फेस पैक तैयार कर सकते हैं, ऐसे ही पांच फेस पैक के बारे में हम जानेंगे। दही और शहद का फेस पैक कैसे बनाते हैं। एक चम्मच दही और आधा चम्मच शहद ले लीजिए, उसको एक किसी बर्तन में एक साथ मिक्स कर लीजिए। अब तैयार हो गया जो पेस्ट, उसको 10 से 15 मिनट के लिए अपने चेहरे पर, हाथों पर जहां भी लगाना चाहते हैं वहां लगाकर छोड़ दीजिए। दही का फेस पैक जब सूख जाए तो चेहरे को साफ पानी से धो लीजिए। दही को हर्बल पदार्थों के साथ इस्तेमाल करने से त्वचा को कई फायदे मिल सकते हैं। रिसर्च के अनुसार दही के साथ अन्य पदार्थों के इस्तेमाल से चेहरे की नमी और चमक को बेहतर किया जा सकता है। शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो एक्ने और बैक्टीरिया को ख़त्म कर सकते हैं। साथ ही इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं जो मुहासों की सूजन को कम कर सकते हैं।
दूसरे फेस पैक की बात करें तो दही और बेसन को मिलाकर आप एक फेस पैक तैयार कर सकते हैं। इसके लिए एक चम्मच दही आपको चाहिए, एक बड़ा चम्मच बेसन चाहिए, उसमें नींबू का रस चाहिए, आधा चम्मच पानी ले लें या फिर गुलाब जल ले लें और एक चम्मच शहद ले लें। चाहे शहद वैकल्पिक तौर पर आप ले सकते हैं, अगर आपके पास शहद उपलब्ध नहीं है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। किसी बर्तन में इन सभी सामग्रियों को अच्छे से डालकर मिला लें। पेस्ट तैयार होने के बाद चेहरे पर समान रूप से लगा लें। आप इसे चेहरे पर तब तक लगा रहने दें जब तक ये सूख ना जाए। दही का फेस पैक सूखने के बाद त्वचा को गुनगुने पानी से धो लें। इसे हफ्ते में आप दो बार लगा सकते हैं। त्वचा के लिए दही, नींबू और बेसन का ये फेस पैक काफ़ी फायदेमंद माना जा सकता है। बेसन त्वचा के लिए टॉनिक के रूप में काम करता है। बेसन त्वचा के लिए टॉनिक के रूप में काम करता है। दरअसल ये त्वचा को एक्सफोलिएट कर रंग साफ करने का काम करता है। साथ ही बेसन टैनिंग को कम कर सकता है। बेसन के प्रयोग से त्वचा के अतिरिक्त तेल को भी साफ किया जा सकता है। इसमें एंटी पिंपल प्रभाव भी होता है, जिससे कि ये आपके चेहरे पर होने वाले पिंपल्स को भी काफ़ी हद तक कम कर सकता है। इतना ही नहीं, बेसन त्वचा पर फेयरनेस एजेंट की तरह काम करता है, जिससे आपकी त्वचा का रंग साफ होता है, रंग में निखार आता है। बेसन दही के साथ जब मिल जाता है तो ये त्वचा पर और अच्छा प्रभाव दिखा सकता है। बात करते हैं तीसरे फेस पैक की। दही और हल्दी से बना हुआ ये फेस पैक चेहरे के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इसमें आधा चम्मच दही, एक चम्मच पानी या गुलाब जल, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच ऑर्गेनिक शहद ले लें। ऑर्गेनिक शहद नहीं मिलता है तो नॉर्मल शहद भी चल जाएगा। एक कटोरे में या एक बर्तन में आप पानी या गुलाब जल में दही डालें। अब इसमें हल्दी डालकर अच्छे से मिलाएं। तैयार फेस पैक को चेहरे पर और गर्दन पर लगाएं। करीब पंद्रह मिनट बाद गुनगुने पानी से धो लें और गर्दन को भी साफ कर लें। हफ्ते में दो बार इसे लगाया जा सकता है। हल्दी त्वचा के लिए लाभदायक मानी जाती है क्योंकि हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीपायरेटिक गुण पाए जाते हैं, जिससे ये आपके चेहरे पर पाए जाने वाले एक्ने को भी कम कर सकता है। साथ में चेहरे पर पाई जाने वाली झुर्रियों को भी कम करने में काफ़ी हद तक सहायक सिद्ध हो सकता है। इसी वजह से हल्दी का इस्तेमाल सौंदर्य प्रसाधन जैसी सनस्क्रीन और फेस वॉश में धड़ल्ले से किया जाता है। दरअसल हल्दी में नियासिन पाया जाता है, जो एक प्रकार का विटामिन बी थ्री होता है, जो बतौर एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। ये विटामिन बी थ्री त्वचा के हाइपर पिगमेंटेशन को कम करके रंग निखारने में काफ़ी मदद कर सकता है। बात करते हैं चौथे फेस पैक की, जो तैयार किया जाता है दही से और नींबू से। इसके लिए आपको एक चम्मच नींबू का रस, आधा चम्मच पानी, एक चम्मच शहद और एक केला ले लीजिए। केले को ब्लेंडर से मैश कर लीजिए। इसे कटोरी में निकालकर नींबू, पानी और शहद के साथ मिलाकर पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट तैयार होने के बाद पूरे चेहरे पर इसको लगा लीजिए। करीब 15 से 20 मिनट के बाद जब ये फेस मास्क सूख जाए तो अपनी त्वचा को साफ नॉर्मल पानी से धो लीजिए। नींबू का फेस पैक चेहरे के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है क्योंकि ये एंटी क्लींजिंग एजेंट की तरह काम करता है। ये चेहरे के पोरों में फंसी हुई गंदगी को बाहर निकालकर चेहरे को चमकदार और साफ बनाने में काफ़ी मदद कर सकता है। इसमें विटामिन सी होता है जो चेहरे की असामान्य रंगत को ठीक करने में काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। नींबू में मौजूद विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट की तरह भी काम करता है जो यूवी रेज से त्वचा को बचा सकता है।
इसके अलावा ये एंटी एजिंग की तरह भी काम करता है और फोटो एजिंग से भी आपको बचा सकता है। ये चार फेस पैक आपके बहुत काम के हो सकते हैं। अब हम बात करने वाले हैं पांचवा और आखिरी फेस पैक की। इस फेस पैक को बनाने के लिए आपको दही और मुल्तानी मिट्टी चाहिए। साथ ही अगर आपके घर में एलोवेरा है तो थोड़ा सा एलोवेरा जेल भी आपको चाहिए होगा। इसके लिए एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी ले लें, एक चम्मच एलोवेरा जेल और एक चम्मच दही। इन सभी को एक बर्तन में मिलाकर पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को चेहरे पर लगा लें, लेकिन ध्यान रहे ये पेस्ट आंखों में ना जाए। जब पेस्ट सूख जाए तो चेहरे को गुनगुने पानी से धो लें। आप इस पेस्ट को हफ्ते में एक बार ज़रूर प्रयोग कर सकते हैं। मुल्तानी मिट्टी चेहरे के अत्यधिक तेल को सोखकर गंदगी को गहराई से साफ कर देती है। साथ ही ये त्वचा के दाग धब्बों को कम करके स्किन को नमी प्रदान करने का काम भी करती है। इसके अलावा मुल्तानी मिट्टी में मौजूद एंटी माइक्रोबियल गुण मुहासों के बैक्टीरिया को खत्म करके उन्हें दोबारा पनपने से रोकते हैं। वहीं एलोवेरा एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जो त्वचा को झुर्रियों और अन्य स्किन एजिंग समस्याओं से बचाने में काफ़ी मदद कर सकता है। इस पैक को अपने हाथ और पैरों पर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दही के फेस पैक अपनाने के लिए कुछ टिप्स और कुछ छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए। दही फेस पैक का उपयोग चेहरे पर करने से पहले इसका पैच टेस्ट कर लें, जो कि आप अपने हाथ पर कर सकते हैं। मुल्तानी मिट्टी के पैकेट को खोलने के बाद उसे एयर टाइट डिब्बे में बंद करके रखें। इससे मुल्तानी मिट्टी नमी से बची रहेगी। दही फेस पैक लगाते समय ब्रश या हल्के हाथों से इसको चेहरे पर लगाएं। दही का फेस पैक लगाते समय चेहरे पर बहुत ज़्यादा दबाव ना दें, इसको हल्के हल्के रब कर सकते हैं आप। दही फेस पैक का उपयोग हर प्रकार की त्वचा के अनुरूप नहीं होता। अगर फेस पैक लगाने वाले व्यक्ति की त्वचा तैलीय है तो इसके इस्तेमाल से मुहासों में बढ़ोतरी हो सकती है, इसलिए तैलीय त्वचा वाले लोग इसका उपयोग करने से परहेज करें। रूखी स्किन पर मुल्तानी मिट्टी या बेसन युक्त फेस पैक लगाने के बाद चेहरे को मॉइस्चराइज जरूर करें, इससे चेहरे की नमी बरकरार रहती है। आपके मन में सवाल आ सकता है कि कितनी बार दही फेस पैक का उपयोग किया जा सकता है। अगर आपकी त्वचा तैलीय है और दही से स्किन एलर्जी नहीं होती है तो इसका उपयोग रोजाना आप कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन भी आप ये पूछ सकते हैं कि क्या दही को रात भर चेहरे पर लगाकर छोड़ सकते हैं। आप चाहते हैं कि रात में इसको लगा दें और सो जाएं, सुबह चेहरा धो लें, तो दही में कूलिंग इफेक्ट होते हैं। ऐसे में रात भर दही को लगाकर सोने की वजह से आपको सर्दी हो सकती है। साथ ही दही पूरे बिस्तर पर लग जाएगा और कई बार इससे आने वाली गंध को सहन कर पाना भी मुश्किल होता है। ऐसे में सबसे अच्छा यही रहता है कि आप फेस पैक को चेहरे पर लगाएं, 15 से 20 मिनट या आधे घंटे लगाने के बाद चेहरे को अच्छे से धो लें। तो आज के वीडियो में हमने दही से बनने वाले कई तरह के फेस पैक के बारे में जाना। आशा करता हूँ ये सारी जानकारी आपके बहुत काम की रही होगी। ये सभी प्रयोग आप अपने घर पर कर सकते हैं, इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। बस जो सावधानी बताई गई है वो सावधानी का ध्यान ज़रूर रखें। आशा करता हूँ ये जानकारी आपके बहुत काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।